मेरी अम्मा कह रहे हैं कि लरीका हमार अकल के आधा दखात है साध्यू भी आहमायकरेब आधा दखात है अव अपने के कहत तहरे हनकर्ष्न कंधईया कुकुर्यू भी लारे का राधा दखात है साथियों नमस्कार मैं रामकृष्न पांडे और आप देख रहे हैं आर इंडिया नियूजू साथियों हम आज एक ऐसी सक्सिय से मिलाने वाले हैं आपको बता देख हम सुल्तानपूर में तेरहुत बजार में हैं और तेरहुत बजार में अपनी कविता के नाम से जाने जाने वाले मिश्टर पुसकर सुल्तानपूरी जी से हम आपको मिलाएंगे और जानेंगे कि इनके जीवन में कविता को लेकर उतार चड़ाओ क्या र और सबसे बेहत और सबसे अच्छा मंच कौन सा रहा पहले तो मैं आर इंडिया नीज में आप करता हूं जानना चाहेंगे पूसकर जी कि पहली बात तो आप यहां के बेहतर छबी में आपको लोग जानते हैं और कभिता के रूप में लोग हसाने और गुदगदाने के लिए कहीं आप प्रेम के भी कभी रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं प्रेम का जो गहरा संबंध है कहता है कि कुछ चोट होती है तो कभीता निकल जाती कभी ऐसा हुआ क्या दरसल मैं बहुत धनवाद देना चाहूँगा अपने पूरे गाउं को कि ये मेरा गाउं है और मेरा गाउं ये पूरा प्रांगर है ये हनमान गरी प्रांगर इसको बोलते हैं इधर ये बिद्याले है हमारा पूरा गाउं मुझे बहुत प्यार करता है और मैंने ये जो और मैंने उसको जब कभीता में मैंने फिरोना शुरू किया तो लोगनोंने मुझे स्रेंगार के कभी समझ लिया, और ऐसा कुछ नहीं है, मेरे जीवन में था कुछ हाखिया नहीं था कि मैं कभी किसी से… कुमार विश्वास कभी कभी सिंगार पढ़ते पढ़ते अपने पुरानी प्रेमिका अगेबारे में बोल जाते हैं हर किसी का कहीन कहीं थोड़ी सी चोट में प्रेमिका की चोट बड़ी गहरी होती है हमें लगा कि उसी गहरी चोट की वज़ा से आपके मुझसे वो सब्द निकल ली जाते हैं चोट तो लगी लेकिन ये प्रेमिकाओं का चक्कर नहीं था मुहबत की बाते की भाईचारे की बाते की लेकिन चोट भी लगी जीवन के तमाम उतार चड़ाओं मैंने इतनी उम्र में ही देखे हमारे उपर गंभीर से गंभीर आरोग भी लगे और उससे निकलने का इशन ने प्लान भी बताया और मैं निकला आज फिर से हमको पूरा गाउं मुझे बड़ा उसने देता है तो वो जीवन का उतार चड़ाओ रहा गरीवी जो देखी मैंने और बिलकुल मैं पास से गुजरा गरीवी से सबसे गरीवी का सबसे कड़वान भो क्या रहा आपका मैं बता दूं मैं छोटा था मेरे माबाप पताने वो क्या खाके सो जाते थे यह मुझे नहीं मालूम है मुझे आठाने देते थे पच्छास पैसे जिसको बोलते हैं और यहें पैकरी हुआ करते ही रभंबन जी की तो वो बता देते थे कि इसको ले जाना दो पहार में मताना और उसमें हमको तीन डबल रोटिया मिल जाती थी मैं उसको खाकर ही ने चल जाता था और और मुझसे ये बताते थे मेरी पिता जी कि ज्यादा कहाने से आदमी मोटा हो जाता है। भावक हो गए, पुरानी चीजों को कुरेदने से कभी जी, तो लेकिन कहीं कहीं गरीबी है, जो आदमे जहला है, जो अपने पर सहा है, उसे कहीं कहीं बावक करी देती है, एक चीज हम आप से जानना चाहेंगे, फिलाल मैं ये कहना चाहूँगा, गरीबी बहुत सारी चीजे दिखाती आप देखा होगा संघर्ज करते हूए मैं उनको बताना चाहता हूँ जो इस समय में दुनिया के सबसे बड़े लेखक के रूप में जाने जाते हैं आपके यहीं अमेठी गवरी गंज के माने जाते हैं एक से एक गाने लिए लिए जाने जाते हैं मनोज मुंतिसिर जी वो बताते हैं कि 6-6 दिन में कमरों में बंद रहा मुझे पता नहीं चला कि कब दिन हुई कब रात खाने के लिए सिर्फ पारले बिस्किट पर जिंदा रहा तो यह कहीं कहीं संगर्स के दिन होते हैं और यह संगर्सों से गुजरने के बाद ही आप एक न मेरे हरमंच ऐसे लग रहे थे जैसे कि हरमंच मुझे उचाई प्रतान कर रहा है देश के तमाम परतिस्ठे तमाम कभी शायर उनके साथ कविता पढ़ने का मौका मिला अनौप चारी ग्रूप से रहने का भी मौका मिला और मैं बड़ा सभागी साली हूं कि मैं और मैं बड़े गर्व के साथ कहना चाहूंगा कि मुझे यसा लगा ही नहीं कि मैं कोई मंच छोटा हो संतुषानन जैसी सक्सियत के साथ भी बैठा ये सुल्तानपूर के गवरों की बात है ये सुल्तानपूर की धर्ति से निकल कर कुमार विश्वास के साथ कभिता किये हैं cafeteru सक्सेना जी के साथ कभिता कर कर चुके हैं और आपको बता दे कि दुनिया में सर्वस्रेष्ट गाना लिखने वाले एक प्यार का नगमा है वो गाना दुनिया में सबसे फेमस हुआ आज वो थोड़ा सा बीमार रहते हैं उनके साथ आपने मंच साजा किया है देशा नहीं है कि उनका एक ही गाना फेमस्वा हो एक गलिया यहां आनना दो बारा जिंदगी की न टूटे लड़ी प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी उन्होंने यह भी लिखा कि भवने ने किलाया पूल पूल को तो यह सब तमाम धेर सारे दिल दीवानों का डोला दिलदार कि उन्होंने जितने गीत लिखे संतोस आनन जी ने यह मेरा सवभाग रहा है कि उनके साथ कवेपाट करने का मुझे सवभाग प्राप्त हुआ है उन्हीं के साथ ने मैं मैं बहुत खुछ नसीब हूं किस्मत वाला हूं और माबाप की दुआएं हमारे साथ हैं कि हम अदम गोंड़ी जैसी सक्सित के साथ भी कवेपाट कर चुके हैं जानना चाहेंगे जिसे सबसे ज्यादा अच्छी कविता आपकी कौन सी रही और जिस पर लिखने पर आपको गर्ब महसूस हुआ हो और ऐसी कौन सी सबसे थोड़ी सी खराब कविता रही जिस पर लिखने पर अच्छा है कौन खराब है मैं तो अब महां जो लिखवाती है वो लिख देता हूं लेकिन मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं कि मैं बता दू कि मेरी कौन सी मेरी किताब आई पुशकर्णी मैं पढ़ा उसको थोड़ा सा जी पुशकर्णी आई जो अमिजान पर उपलब्द है औ लेकिन कभीता कौन सी अच्छी है ये बता पाना मेरे लिए बड़ा कठिन है कभी कभी होता है कि मैंने ये बहतर कर दिया कैसे कि थोड़ा सा अच्छा नहीं वा और अच्छा हो सकता था नहीं वो हर बार मुझे लगता है कि मैं अच्छा कर रहा हूं मैं कुछ भी लिखता ह यह प्रस्ण मुझे बढ़ी है हमको डर था कि यह प्रस्ण मेरे सामने आएगा आपको कभिता करते हुए और मंज पर खड़े होके आपने समरस्टा की बाते की है और मैंने सुना है मेरे सामने आपने की है लेकिन अभी जो घटनाएं जगा जगे दिख रही आपके की बातें एकी जगे तो लागू होती नहीं वो तो हर जगें लागू होनी चाहिए हर धर्म में होनी चाहिए हर जाती हर समपरदाय में होना चाहिए लेकिन बाते करने से तो नहीं होगी और आपने बाते की तो क्या लगता है कि समरस्टा सुल्तानपूर में अस्थापित र लेकिन अगर अपने आंगन में देखा जाए तो बिखरा हुआ लगता है अगर यहीं मैं किसी बीसे समुदाइगी तरफ नहीं तो रहेगी आपसे एक टिपड़ी यह रहेगी कि आपके यहीं मगल में ज्यादा से ज्यादा जो जिस अस्थान पर मैठा हूं यह आपको बता द यह हनुमान जी का दरबार है उनके प्रांगण में हम लोग बटकर यह इंटर्विव कर रहे हैं और उन्हीं के दरबार में यह मैं आपसे पूछूंगा भी कि जिस तरीके से समरस्ता की बात आप करते हैं उसी समरस्ता को कास वो लोग सोचते लेकिन नहीं सोचे और कुल बड़ा है लेकिन उसमें हम अगर देखें उसको कुरेद कर देखें तो उसमें जो आलिम लोग थे उनकी उपस्तिती नहीं रही होगी वो उपद्रवी रहे होंगे वो ऐसा जाल फैला हुआ है देश में तमाम तरीके के लोग जिहादी और यह सब नाम दे करके तो उन को मैं आदमी ही नहीं समझता हूं ऐसे लोग रहे होंगे जिन्होंने उपद्रों किया और जो हुआ दुर्भाग पोड़ों हुआ एसा कभी नहीं होना चाहिए था हम हमारे कमित्र हैं कभी लिखते हैं कि मैं इद में आया था तू होली में चला फुर्षत मेरे यार तू मे लोग मुझे स्थामपरदाई समझ लेते हैं अगर हम भारत माता की जय बोलता हूं तो लोग मुझे स्थामपरदाई समझ लेते हैं अगर मैं वन्ने मातरम बोल देता हूं तो लोग मुझे स्थामपरदाई समझ लेते हैं जब ये स्थिति आती है तो कही न कहीं दिक्कत ख लेकिन ये भी आपको मानना चाहिए मैं सरकार को आपके इस चैनल के माध्यम से आर इंडिया के माध्यम से मैं संदेज देना चाहूंगा सरकार को कि आपको ये भी मानना चाहिए कि कहीं कहीं आप से भूल हुई है और कहीं कहीं आप अंदेखी किये हैं कहीं कहीं कचोट रहा आपका मन हमें लगता कुछ प्रस्ण आपके दिल में है कि वो प्रस्णों का जबाब आपको नहीं मिल पाया इसलिए कचोट रहा है अब प्रसुन तो पूछने का काम आपका है लेकिन सत्य तो यह है कि एक कोई भी काम हो उसका या तो निर्णय उत्तर जीवन हमारी अभ्यास पुष्टिका है हम इस पर क्या रंग डालते हैं क्या लिखते हैं क्या नहीं लिखते बाद में आने वाली पीड़ी पढ़ेगी लेकिन अगर हम एक विशेश समुदाय मूर्तियां लेकर जा रहा है मा दुर्गा पूजा का कारिकम चल ला है उनकी सोभायात्रा निकल रही है अब पत्थर दिन बदला लेकिन क्या दिन बदलने के बाद रोका जा सका हमको अब यही यही रामकिस जी मैं बहुत च्छमा चाहता हूं लेकिन हम दिन बदल दिये यहीं पर हमको दिल बदलना है नियत तो नहीं बदली न हम दिल नहीं बदला दिन तो बदल गए हम एक दिन लेट कर गए कि आपका तेवार पूरा हो जाए सांती पूरवक हो जाए हमने दिन बदल दिये लेकिन लोगों के जब दिल नहीं बदले तो दुर खटना होगा आप यह जानना चाहेंगे कि जो आप ज़्यादा गाते हों आपको प्रियलगी मैं यह कभीता आप से सुनना चाहूंगा मैं बहुत अच्छा लगा और आपके चैनल के माध्यम से मैं चार पंक्तियां यूं कहूंगा कि यूं ख्वाबों में खयालों में ये दिल नाशाद करते हैं मेरा हमदम सलामत हो यही फरियाद करते हैं और हवा का एक जौका छू के उनको आ गया होता तो हम तस्लीम कर लेते हो हमको याद करते हैं च्छा कभी कभी तो लगता है सातियों कि इतना डर्द अगर कहीं है तो कुछ न कुछ तो टुकड़े हुए होंगे उन टुकडों से निकलता दर्द है लेकिन अब ये छिपा रहे हैं वो बताना नहीं चाह रहे हैं कि इनका क्या दर्द है ये अलग बात है अच्छा दूसरी चीजे और एक चीज हम जानना चाहेंगे कि सबसे बड़े मंच पर कभी आपके ही नित्रतों में कुमार विश्वास क्विता किये हैं कैसा लगा था उफ़ टाइम आपको क्विता में आपि पीछे जब आपने शुरुवात洗े होगी लगबग 10 साल। साल में के पहले जो कभीता थीं कुछ अंतर देख आज के युग में बहुत अंतर देखता है इन बीच मंचों पे चुटकुले बहुत आये और अब तो तमाम ऐसे लोग हैं जो की केवल चुटकुले ही पढ़कर के वो कावेपाथ कर लेते हैं लेकिन कुछ ऐसे नौजमान भी आये जिन्होंने बहुत अच्छे चीक कभिताय लिखी बहुत अच्छे चीड लिखे हमारा एक नौजमान कभी प्यूश्प्रकर है अभी बिल्कुल लिवा है चार शे दस मंच देखा होगा उसने वो भी लिखता है कि अब कभी मैं देर तक स कुछ होता नहीं क्या घजब का लिख दिया तो अच्छे लिखने वाले भी आए लेकिन पिर उनको मंच नहीं मिला कहिन कहीं मंचों के आभाव में कभी दब भी नहीं आप मानते हैं बिलकुल मानता हूँ उनको मंच नहीं मिला नवजवानों को मंच मिलना चाहिए हमारे जो नवजवान शायर है नवजवान कभी है और नवजवान कभी और शायरों से निवेदन है कि वो आग लगाऊ कभी ता न पड़े मैं भी लिखता हूं मंदिर पर मैं भी लिखता हूं मस्जिद पर मैंने मंदिर मस्जिद पर लेकिन अब मैंने एक पंक्ती उपर की बदली और पूरी गजल लिखी कि कोई अबना मजहब में कोई रंग जंग का डाला जाए खुस्नुमा रास्तों को ढूंड निकाला जाए अब तो बर्दास्त के बाहर है वतन की हालत आओ फिर मिलके इस वतन को समाला जाए और एक नसीहत भी है और लेकिन मैं कभी हूँ इसलिए निस्तन कोच बाव से कहता हूँ यह डर है कि मुझे कि कुछ लोगों को बुरा लगेगा उसमें एक शेर है कि फूल की कुदरती खुस्बू अगर बचानी है फूल की कुदरती ख आख न बदला करते मेरी आदत पर कोई रंग न डाला जाए और सेर कहने का मेरे है यही मकसद पुशकर भूखे हाथों से अमना चीना निवाला जाए यह बड़ा संदेश है इसमें कि सब लोग मिल जूल कर रहे हैं राजनीती ना करें किसी मामले को लेके किसी कोई मामला ब तो मैं चाहूंगा कि मेरे दर्सकों को कोई इसी चीज सुनाएं कि लाश्ट वीडियो तक देखते देखते वो बगएर हसे न रहता है उसमें देखे हमारा जो परिवार रहा है वास्तों में थोड़ा साथ आर्थिक तंगी रही और आर्थिक तंगी क्या भावग्रस्त पर अधरिवार था मेरा बच्पना जो बीता है उचलते कूदते हुए बीता है और जब कोई शादी आए तो मैं नहीं करता था मना कर देता था कि अभी मेरी उम्र कहा है तो उस पर भी मैंने कर लेखी कि वह अवधी में है मेरी अम्मा कह रही है कि लरीका हमार अकल का आधा क्या बात है तो यह मानिवर पुसकर सुल्तान पुरी इनका चैनल भी है आप किस नाम से है यह मैं जानना चाहूंगा वह भी पुसकर सुल्तान पुरी के नाम से है कभी पुसकर सुल्तानपुरी के नाम से चैनल अगर आप यूटूब पर ढूढ़ेंगे तो आपको सारी कविता हैं इनकी आपके चैनल पर मिल जाएगी आपके मुबाइल स्क्रीन पर या टीवी स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी आर इंडिया ने उद्में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यबाद जहिंद जह भारत आपके कमेंट्स जरूर चाहिए ये पुसकर सुल्तान पुरी भी पढ़ें और जानें कि आपने इनको देखा है और इनके गानों पर इनके बिचारों पर इनकी कविता पर इ जे भारत